गुरु प्यारी साध संगत जी, राधा स्वामी जी, स्वागत है आपका एक नई साखी के साथ आपके ही YouTube channel पर। संगत जी, आज की साखी का विषय है सेवा, सत्संग और सिमरन हमारे लिए क्यों जरूरी है। तो चलिए सुनते हैं आज की साखी। साध संगत जी, बहुत पुरानी बात है। एक बनिया था, उसका व्यापार काफ़ी ज़ोरों से चल रहा था, लेकिन उसके दिल में साधु संतों के प्रति प्यार की भावना थी, इसलिए आए गए अतिथियों की वह बनिया खूब सेवा किया करता था। अब एक बार एक साधु उनके घर पर आकर रुके। बनिए ने उस साधु का आदर सम्मान किया और उन्हें भोजन कराया। साधु उसकी सेवा से बहुत ही प्रसन्न हो गए और वे सोचने लगे कि मुझे इस बनिए की आत्मा का कल्याण करना चाहिए। अब साधु ने बनिए से कहा, भाई मैं तुम्हारी आत्मा का कल्याण करना चाहता हूँ, मैं तुम्हें आत्म कल्याण का मार्ग बताना चाहता हूँ, क्या तुम मुझसे मार्ग लोगे? बनिए ने साधु से कहा, महाराज अभी तो मैं बहुत व्यस्त हूँ, आप कुछ दिन बाद मार्ग बताइए ताकि मैं आत्मचेतन में समय दे सकूं। ये सुनकर साधु महाराज वहां से चले गए। अब इस घटना के 2-3 वर्षों के बाद वे साधु महाराज फिर से उस बनिए के घर पर पहुंचे। बनिया तो वहां नहीं था, लेकिन उसके बच्चों ने उस साधु की बहुत आवभगत की और साधु महाराज को बताया कि उनके पिता यानी कि बनिए की मृत्यु हो चुकी है। अब साधु ने ध्यान लगाया और देखा कि वो बनिया अपने ही घर में बैल की योनि में आया है। साधु महाराज ने बच्चों से पूछा, क्या तुम्हारे घर पर कोई नया बैल आया है? बनिए के बच्चों ने बड़ी प्रसन्नता से कहा, हाँ महाराज। और उन लोगों ने साधु को बैल दिखाया। अब साधु ने बैल के कान में कहा, देखो तुम काम में फंसे रहे, तुमने आत्म कल्याण का मार्ग नहीं लिया और तुम्हारी योनि बदल गई। क्या अब तुम अपना आत्म कल्याण करना चाहते हो? बैल बोला, महाराज अभी तो मैं खेत जोतने में व्यस्त हूँ, इसलिए आप कुछ दिन बाद आइए। ये सुनकर साधु महाराज फिर से लौट गए और कुछ दिनों बाद वे फिर से वापस आए। उन्होंने बनिए के बच्चों से पूछा, तुम्हारा वो बैल कहाँ गया? बच्चों ने जवाब दिया, महाराज वो तो मर गया। अब साधु ने फिर ध्यान लगाया तो उन्हें मालूम हुआ कि वह बैल अपने ही दरवाजे का कुत्ता बनकर आया है।
फिर उन्होंने बनिए के बच्चों से कहा, क्या तुम्हारे यहाँ कोई काला कुत्ता है? बच्चों ने कहा, हाँ महाराज, बहुत ही अच्छा जानवर है, है तो छोटा पर अभी से बहुत भौंकता है। उन्होंने कुत्ते को साधु जी को दिखलाया। अब साधु महाराज कुत्ते के पास जाकर बोले, भाई अब तो अपनी आत्मा का कल्याण कर लो। कुत्ता बोला, महाराज अभी तो मैं घर की रखवाली करता हूँ, इसलिए आप कुछ दिन बाद आइए, मैं अवश्य आत्म कल्याण कराऊंगा। साधु महाराज फिर लौट गए। साधु महाराज सोचते रहे कि मैंने बनी की रोटी खाई है, इसलिए जब तक मैं उसकी आत्मा का कल्याण नहीं करूंगा तब तक मैं साधु कर्म को पूरा नहीं कर पाऊंगा। इसलिए वह जल्दी से जल्दी बनी की आत्मा का कल्याण करना चाहते थे। अब कुछ दिनों के बाद साधु फिर से बनिए के घर पर पहुंचे। उन्होंने बच्चों से पूछा कि वो काला कुत्ता कहाँ गया? बच्चे बोले, महाराज वो भी मर गया। अब साधु महाराज ने पूरा ध्यान लगाकर देखा तो उन्हें मालूम हुआ कि वो सांप बनकर अपने घर की रक्षा कर रहा है। साधु ने बोला कि तुम्हारे पिता ने तुम लोगों के लिए कुछ धन संपत्ति रखी है। बनी के बच्चे बोले, महाराज रखी तो है, किंतु जब हम उस संपत्ति को लेने जाते हैं तो वहाँ एक सांप आकर बैठ जाता है और फुंकारता है। साधु ने कहा, मेरी बात मान लो, तुम लोग डंडे लेकर चलो, मैं तहखाना खोलूंगा। जब वह सांप फुंकारेगा तो तुम लोग उसे डंडे मारना। बस ये ध्यान रखना कि सांप के चेहरे पर चोट ना लगे, नहीं तो वह मर जाएगा। याद रखना, वो सांप मरे नहीं, केवल घायल हो। अब बनी के बच्चों ने वैसा ही किया। जब वो सांप घायल हो गया तो साधु ने उसके कान में कहा, अब तुम क्या चाहते हो बोलो, जिसकी तुमने रखवाली की वही तुम्हें डंडों से मारकर घायल कर रहा है। अब वो सांप दर्द जख्म से बेचैन था। उसने कहा, महाराज अब मुझे असहनीय दर्द हो रहा है, मेरा आत्म कल्याण कीजिए। फिर साधु महाराज ने बनिए की रोटी की कीमत चुका दी और उसका आत्म कल्याण कर दिया, ताकि उसकी जीव आत्मा फिर से 84 की योनि में ना भटक सके। साध संगत जी, मनुष्य को जीते जी अपनी आत्मा के कल्याण के बारे में जरूर सोचना चाहिए, ताकि उसकी आत्मा 84 की योनि में ना भटक सके।
और साध संगत जी, मनुष्य जीवन बड़ी मुश्किल से मिलता है। ये जो गलियों में आवारा जानवर घूम रहे हैं ना, इन्होंने भी कभी मनुष्य जन्म लिया था। इनमें से कोई इंजीनियर था तो कोई डॉक्टर था और कोई कुछ और। इनके गुरु ने भी इन्हें सेवा सत्संग सिमरन करने को कहा था। ये लोग हंसकर जवाब देते थे, अभी हमारे पास समय नहीं है। अब वह मनुष्य जन्म हार गए। परमात्मा का भजन सिमरन और परमात्मा का धन्यवाद इन्होंने नहीं किया। फिर ये पशु योनि में आ गए। अब आप देखिए, इनके पास समय ही समय है। बेचारे अब ये गली गली आवारा घूमते हैं। कोई इन्हें दुत्कारता है तो कोई उन्हें फटकारता है। कर्म बहुत रुला डालते हैं, कर्म किसी को नहीं छोड़ते। अब हम नहीं समझेंगे तो कब समझेंगे? प्रभु के नाम का सिमरन कर्म फलों को भी धो डालता है। इसलिए मनुष्य को चाहिए प्रभु का सिमरन जरूर करें। साध संगत जी, एक बार की बात है, अर्जुन ने भगवान श्री कृष्ण से कहा, केशव, जब मृत्यु हम सभी की होनी है तो हम सत्संग सेवा सिमरन क्यों करें? क्योंकि जो इंसान मौज मस्ती करता है लेकिन मृत्यु तो उसकी भी होती है। भगवान श्री कृष्ण ने अर्जुन से कहा, हे पार्थ, बिल्ली जब चूहे को पकड़ती है तो दांतों से पकड़कर मारकर खा जाती है, लेकिन जब उन्हीं दांतों से अपने बच्चों को पकड़ती है तो उसे मारती नहीं, वह उसे बड़े ही नाजुक तरीके से एक जगह से दूसरी जगह तक पहुंचा देती है। दांत भी वही है और मुंह भी वही है, पर परिणाम अलग अलग है। ठीक उसी प्रकार मृत्यु भी सभी की होगी, पर एक प्रभु के धाम में और दूसरा 84 के चक्रों में भटकता रहेगा। इसलिए साध संगत जी, सेवा सिमरन और सत्संग हमारे जीवन में बहुत ज़रूरी है। हमें जब भी मौका मिले हमें इनका लाभ जरूर उठाना चाहिए। तो साध संगत जी, अगर आपको ये साखी अच्छी लगी तो हमें कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा और ऐसी प्रेरणादायक साखियाँ सुनने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। राधा स्वामी जी।